देखिए, आपको कोई भी ऐसा एग्ज़ाम देना हो जिसमें इंग्लिश पूछी जाती है तो आपको जो सबसे ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है वो है वोकेबलरी के लिए। वोकेबलरी में खास करके idioms और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हुआ, एंटोनिम सिनोनिम हो गया, ये चीज़ें देखिए क्या होती है, आपको नंबर दिलाती है। और आपके एग्ज़ाम में बात करते हैं जब Airforce की, जब बात करते हैं Navy, NDA, Coast Guard की, तो यहाँ पर वोकेबलरी सेक्शन से ज़्यादातर क्वेश्चन आते हैं। जो आपको ग्रामेटिकल लगता है कि ग्रामर से क्वेश्चन आ रहे हैं, वहाँ भी आप देखेंगे तो जैसे फिल इन the blank हो गए और जो पैसेज वाला सेक्शन होता है वो सारी चीज़ें वोकेबलरी पर आधारित होती हैं। तो वोकैब आपका इम्प्रूव होना ज़रूरी है। इसी के लिए ये क्लास नंबर सत्रह है, क्लास सोलह तक ऑलरेडी हो चुका है। अगर आपने उन क्लास को नहीं देखा है तो भी कोई बात नहीं, यहाँ से भी शुरू कर सकते हैं। देखना चाहें तो आप नीचे भी उस वीडियो को जा करके देख सकते हैं। आज के दिन का ये पहला इडियम जो आपके सामने है, put your best foot forward. अब इसका मतलब क्या होगा आपको बताना है। आपके सामने चार ऑप्शंस हैं। कोई भी अच्छा काम करते हैं तो अपना बेस्ट फुट आगे रखते हैं, अपना बेस्ट पैर आगे रखते हैं। तो यहाँ पर जो ऑप्शन सही है वो ऑप्शन नंबर सी है, सही है, try as hard as one can. ठीक है, नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। अगला है at snail's pace. Snail's pace का मतलब स्नेल आप जानते हैं बहुत ही धीरे धीरे चलता है ना, तो उसी प्रकार से धीरे धीरे कोई भी चीज़ क्या करना, do something very slowly. At snail pace का मतलब होता है कोई भी चीज़ बहुत ही धीरे धीरे करना, do something very slowly. आगे बढ़ते हैं, अगला beat around the bush. Beat around the bush का मतलब क्या होता है, अवॉइड the topic, यानी कि कोई जो मेन टॉपिक है उस पर बात नहीं करना, उसके अगल बगल बात करना। ठीक है, जैसे जैसे हम बात कर लेते हैं, इस समय चल रहा है चुनाव अपने उत्तर प्रदेश में, ठीक है, चुनाव चल रहा है, तो होता यह है कि जैसे मान लीजिए कि चार लोग अगर चुनाव में बात कर रहे हैं, चुनाव के मुद्दे पर चार लोग बात कर रहे हैं, तो उसमें से एक बंदा जो है वो बात तो वही करना चाह रहा है, लेकिन जो मेन टॉपिक है, जैसे बात करते हैं विकास की, जब बात करते हैं एजुकेशन की, जब बात करते हैं एम्प्लॉयमेंट की, बेरोज़गारी की, तो उन मुद्दों को छोड़ करके अलग-अलग टॉपिक में गोल गोल घुमाना, that is beat around the bush. वो क्या करते हैं, मेन टॉपिक, भाई टॉपिक पे बात करो, विकास पे बात करो, है ना, इन चीज़ों पे बात करो। तो जो टॉपिक को घुमा करके बात करते हैं उसको बोलते हैं बीट अराउंड the Bush. ठीक है, मुद्दे की बात ना करना। अगला है make no headway. Make no headway, देखिए हेडवे का मतलब होता है ना आगे बढ़ना या आगे बढ़ना, रास्ता बनाना, प्रोग्रेस करना।
तो नो हेडवे मतलब कि नहीं नहीं आगे बढ़ना, नहीं प्रोग्रेस करना, प्रोग्रेस रुक जाना। तो क्या हो जाएगा? Unable to progress ahead, progress नहीं होना, that is option number B is right here. अगला है make short work of something. Make short work of something, किसी चीज़ का शॉर्ट वर्क करना। तो आपको देखेंगे तो आपको लगेगा रिड्यूस, ऑप्शन ए आपको लगेगा कि सही है, लेकिन नहीं, ऑप्शन ए नहीं सही है, ऑप्शन नंबर बी सही है, डिस्पोज, डिस्पोज ऑफ क्विकली, किसी काम को जल्दी से ख़त्म करना, dispose of quickly, make short work of something, किसी काम को क्या करना, जल्दी ख़त्म करना। नेक्स्ट है इन अ नटशेल। देखिए इन अ नटशेल अक्सर आप इसको यूज कर सकते हैं डेली बोलचाल में। नटशेल का मतलब होता है कोई भी चीज़ बहुत ही संक्षिप्त में, कोई भी चीज़ क्या बहुत ही ब्रीफ में। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा express very brief. In a nutshell आप ज़रूर इसको बोलिएगा, जब भी हम ऑफलाइन क्लासेस वगैरह लेते हैं तो उसमें बोलते हैं कि चलो भैया आज जो है हम आपको in a nutshell, it in a nutshell बताएंगे, मतलब बहुत ही संक्षिप्त में बताएंगे। कोई टॉपिक जो है इन अ नटसेल का मतलब बहुत ही संक्षिप्त में। क्लियर, आगे बढ़ते हैं सर। अगला है be an open book. Be an open book का मतलब जैसे बोलते हैं she is an open book, मतलब वह जो लड़की है वो क्या है, ओपन बुक है। सी लड़की के लिए आता है, ही बोल सकते हैं, he is an open book. Open book मतलब जिसके बारे में आप सब कुछ आसानी से जान सकते हैं। कहते हैं ना कि भैया मैं खुली किताब हूँ, आप हमें बिल्कुल पढ़ सकते हैं, ओपन बुक हूँ। One about whom, one about whom it is easy to know everything, मतलब कोई ऐसा व्यक्ति जिसके बारे में सब कुछ जानना क्या हो, आसान हो। कहते हैं भैया हम तो खुली किताब हैं, है ना, जो चाहता है वो पढ़ लेता है, तो इसको बोलते हैं be an open book. Last वाला यहाँ पर ईडियम है cross the bridge. Cross the bridge का मतलब क्या हुआ, समस्या के बारे में डिस्कस नहीं करना, या सम, वो समस्या के बारे में डिस्कस नहीं करते है, तो कह सकते हैं क्या होगा, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पर समस्या के बारे में डिस्कस ना करना, not deal with the problem at all, deal with the something only when necessary, not even think about the problem, let someone else deal with the problem. क्या होगा, ऑप्शंस आपके सामने हैं यहाँ पर। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा not even think about the problem, समस्या के बारे में नहीं सोचना, not even seen the problem. जैसे मान लीजिए कि कोई समस्या थी और वो समस्या के बारे में नहीं सोचा और क्रॉस कर गया, ब्रिज क्रॉस कर गया। मान लेते हैं कि आगे ब्रिज टूटा हुआ था, प्रॉब्लम थी, उसने नहीं सोचा, क्या किया, ब्रिज क्रॉस कर दिया, मतलब कि समस्या के बारे में नहीं सोचना। तो यहाँ पर हमने आपको ये करीब करीब आठ ईडियम बताए हैं और उम्मीद है कि आपको आठों के आठों समझ में आ गए होंगे।
मैंने आपसे कहा था कल की वीडियो में कि आप आने वाले एग्ज़ाम के बारे में कमेंट बॉक्स में बताएं कि हमें ये ये एग्ज़ाम देना है, ताकि हमें आगे की क्लासेस आपके लिए लगाना आसान हो जाए और आपके एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग ही आपको क्लासेस हम दें। ठीक है, तो आ, लिख दीजिएगा। अगर अभी मेरी बात सुन रहे हैं तो चैनल पर नहीं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपनी राय कमेंट बॉक्स में दीजिए। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।